जन लोगपाल और किसानों की समस्याओं को लेगा समाच सेवी अन्ना हजारे तेस मार्च से दिल्ली में आंदोलन करने जा रहे हैं इससे पहले उन्होंने अब प्रिधान मंतिर नरेंद्र मोधी को एक बार फिर चिठी रिखी है जिसमें अन्ना ने आंदोलन के लिए पीम से जगह मांगी है अन्ना ने कहा कि सरकार की कारगुजारियों के खिलाफ आवाज उठाएंगे और सरकार को जुकने पर मजबूर करेंगे समाच सेवी अन्ना हजारे ने बताया कि उन्होंने पिछले साल नवंबर में भी आयोजन स्थल की मांग को लेकर केंद्रे ग्रह मंतरी राशनात सिंग, तिल्ली पुलिस और नगर निगम अधिकारियों को पत्र लिखे थे लेकिन उन्हें कोई जवाब नहीं मिला अन्ना ने बताया कि वो प्रधान मंतरी नरेंदर मूदी को अब तक 43 पत्र लिख चुके हैं जिसमें उन्होंने लोकपाल और लोका युक्त विध्यक लागू करने और किस्तानों की समस्या हल करने की मांग की थी लेकिन प्रष्चाचार के किलाफ नारा देकर सत्ता में आई मूदी सरकार अब बदल चुकी है अन्ना के मुताबिक प्यम मूदी ने अब तक उन्हें कोई जवाब नहीं दिया केंदर सरकार के इसी रवये से नारास होकर अब अन्ना ने 23 मार्ट से अंदोलन करने का एलान किया है अन्ना ने कहा कि जब तक सरकार मजबूत लोकपाल बिल नहीं लाती तब तक वो अपनी आवास उठाते रहेंगे डिविलाइफ के रिपोर्ट